हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Ashutosh awasthi. यह हमारी सीरीज की सेकेंड वीडियो है। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि किस प्रकार ब्लैक डेथ की वजह से लंदन की एक चौथाई आबादी, जो 1 लाख के करीब थी, वो मर गई। इस बीमारी को इतिहास में the great plague of London के नाम से कहा गया। वो वीडियो अभी तक आपने नहीं देखी है तो ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को ज़रूर देखना। तो आज की वीडियो में नंबर 4 पर the antonine plague को रखा गया है। antonine plague को इतिहास में सबसे प्राचीन महामारी भी कहा जाता है। यह 165 AD की बात है जब रोमन एम्पायर शिखर पर था। उस समय रोम में दो राजा मिलकर अपना राज्य संभाल रहे थे, Marcus Aurelius एंटोनाइन और उनके अडॉप्ट किए गए भाई लूसियस वेरस। ये दोनों राजा मिलकर अपना राज्य पूरी दुनिया में फैला रहे थे। यह बात उस समय की है जब रोमन सैनिक पार्थियन वार में लड़ाई कर रहे थे। Marcus Aurelius एंटोनाइन ने न सिर्फ युद्ध को लड़ा बल्कि जीता भी। जब रोमन सैनिकों ने पार्थियन वार में अपनी जीत के झंडे ईस्ट रेजिन में फहराए और वह फतेह हासिल कर अपने घर वापस आए, तब उन सैनिकों ने जीत के साथ साथ एक बड़ी महामारी अपने घरों में लेकर आए, जिस महामारी ने पूरे रोमन साम्राज्य को मिट्टी में मिला दिया। वह बीमारी और कोई नहीं, the antonine plague ही था। यह कहाँ से आया और इसका कारण क्या है, लोगों को इसके बारे में प्रेजेंट टाइम में कोई जानकारी नहीं है। फिर भी कुछ लोग कहते हैं कि इसका कारण रोमन सेना ही थी। शायद कुछ सैनिकों को पार्थियन वार से यह बीमारी लग गई होगी। बीमारी लग जाने के बाद अनजाने में ही सही उनके द्वारा यह बीमारी अन्य देशों के अंदर फैल गई होगी। antonine plague को कई बार plague of galen के नाम से भी कहा जाता है। plague of galen इसीलिए क्योंकि गैलन नाम के एक डॉक्टर ने इस बीमारी को खोजा था। क्योंकि यह बीमारी एंटोनाइन राजा के शासनकाल में फैली थी, इसीलिए इस बीमारी को antonine plague भी कहते हैं। यह प्लेग पूरे रोमन एम्पायर में बहुत तेज़ी से फैलने लगा। हर रोज़ 20,000 से ज़्यादा लोगों की जानें जाती। यह प्लेग रोमन एम्पायर में पूरे 20 साल तक चला। इस बीमारी ने रोम के दोनों राजा Marcus Aurelius एंटोनाइन और लूसियस वेरस दोनों की जानें भी ले ली। दोनों राजाओं के मरने के बाद रोमन साम्राज्य की नींव ही हिल गई। इस बीमारी से जो लोग बच गए उन लोगों के बचने का कारण भी स्ट्रांग इम्यूनिटी थी। इस बीमारी ने 180 AD तक आते आते 15 सालों में 50 लाख से ज़्यादा लोगों की जानें ले ली और रोम की 10% आबादी समाप्त कर डाली, जिससे पूरे रोमन साम्राज्य का नक्शा ही बिगड़ गया। इतना ही नहीं, यह हवा में फैलने की वजह से Spain, Italy, Greece, Asia Minor, Egypt, North Africa तक फैल गया। मज़े की बात यह है कि कई इतिहासकार इस प्लेग का ओरिजिन भी चाइना को बताते हैं। खैर कुछ भी हो, Marcus Aurelius की मृत्यु के साथ antonine plague भी मर गया। यह 180 AD के बाद 9 साल तक चलकर अचानक से गायब हो गया। सडनली एक बार फिर से इस प्लेग ने दोबारा से दस्तक दी और 270 AD तक आते आते फिर से नष्ट हो गया। तो इस तरह इतिहास की एक भयानक घटना the antonine plague का अंत हो गया।
तो यह थी हमारी इस सीरीज की दूसरी वीडियो। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको दूसरे pandemic disease के बारे में बताएंगे जो the antonine plague से भी ज़्यादा खतरनाक हैं। तो कल नंबर 3 वाले वायरस के बारे में बात करेंगे। उस वीडियो को देखने के लिए अपना बेल आइकन ओपन रखना, जिससे हमारी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। हम जानना चाहते हैं आपको ये वीडियो कैसी लगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और एक शेयर ज़रूर करना, ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो मैं बनाता रहूँ। धन्यवाद।